नमस्कार दोस्तों, मैं UMESH Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे nifty bank nifty की, बताएंगे कि कैसे हमने bank nifty में ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करके 95,000 के आसपास का प्रॉफिट किया। इसके साथ साथ आपको nifty के एनालिसिस भी करके बताएंगे कि भाई nifty में जो आज हमने एक टेलीग्राम चैनल पे मैसेज करा था जिसकी वजह से हमें लग रहा था कि भाई nifty में गिरावट आएगी, मैंने nifty की पुट्स भी ली थी, बट मार्केट मेरे फेवर में होने के बावजूद भी पुट में बिल्कुल भी पुट बिल्कुल भी इंक्रीज नहीं हुई। क्या रीजन था वो मैं आज की वीडियो में बताना चाहूंगा। साथ साथ मैं आपको अपना पीएनएल भी दिखाऊंगा। तो वीडियो आज की काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं अपना आपको वेरीफाइड पीएनएल दिखा देता हूं, क्योंकि वेरीफाइड पीएनएल काफी लोग दिखाते नहीं है, घबराते हैं वेरीफाइड पीएनएल दिखाने से। और अगर आप ट्रेडर हैं और आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो पीएनएल दिखाने से तो दोस्तों कोई हर्ज ही नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको अपना वेरीफाइड पीएनएल दिखा देता हूँ जिससे आपको एग्जैक्टली पता चल जाए। तो ये दोस्तों ये हमारा वेरीफाइड पीएनएल है और मेरा जो प्रॉफिट हुआ है 95,293 का, यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं दोस्तों, वो हुआ है bank nifty में तीन सौ पच्चीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है दोस्तों, वो है nifty में। तो ये दो पोजीशन मैंने आज बनाई थी और इनमें मुझे प्रॉफिट देखने को मिला। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं कि bank nifty की बात करते हैं तो bank nifty में मैंने अपनी ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करी थी। आपको बताया था कि भाई 44,450 से मैंने bank nifty की पुट्स ली थी और उसके बाद bank nifty में जो गिरावट आई है वो कुछ 550 से 600 पॉइंट्स के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिली है। अब ये बड़ी गिरावट देखने को मिली और बड़ी गिरावट के साथ साथ मैंने राइडिंग भी अच्छी करी। अगर देखेंगे तो मेरे जो ऑप्शंस था वो ऑलमोस्ट मेरा डबल हो चुका था। तो कई लोग ऐसे बात करते हैं कि भाई ऑप्शंस डबल नहीं होते या फिर आप एक्सपायरी वाले दिन पे ही काम करोगे तो ऐसा देखने को मिलता है, बट ऐसा कुछ नहीं है। आप अपना ट्रेड बनाओ, आप अपने ट्रेड पे कायम रहो, आप प्रॉफिट ट्रेल करोगे तो आपके ऑप्शंस दो गुना नहीं तीन गुना चार गुना भी हो सकते हैं, वो एक अलग चीज़ है। बट आज के बारे में अगर मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको nifty का चार्ट दिखाना चाहूँगा। इस एरिया को थोड़ा सा जूम करूँगा और यहाँ से मैं इसका जो टाइम फ्रेम सेलेक्ट करूँगा वो है वन डे का। तो वन डे के हिसाब से हमने एक एनालिसिस करी थी और एनालिसिस आपको बता देता हूँ कि हमने आपको बताया था कि भाई ये जो एरिया है, अगर हम bank nifty की बात करते हैं, ये जो एरिया है ये सेलिंग का एरिया बनता है bank nifty का। आपको बताया था और आपको बोला था कि जब भी 44,450 के नीचे जाएगा तो शॉर्ट पोजीशन बनेगी। टारगेट अगर एग्जैक्टली बात करें तो मेरा टारगेट जो बनता है वो बनता है 43,600 के आसपास। बट अभी मैंने पोजीशन स्क्वायर ऑफ करी है, रीजन उसका क्या है वो भी मैं आपको जल्दी से बताऊंगा। हालांकि ये जो सेलिंग बनी है, यहां से जो शॉर्ट पोजीशन बनी थी, ये एक्चुअल में इसका जो सपोर्ट है, अभी जो सपोर्ट बनेगा वो 43,600 का बनेगा। तो एग्जैक्टली मार्केट को मुझे लग रहा है कि 43,600 तक आना चाहिए। इस वजह से मैंने क्या कहा था 44,500 की जब मैंने पुट बाय करी थी और कल भी मेरे को अच्छा खासा प्रॉफिट आ रहा था, मैंने प्रॉफिट बुक नहीं करा। मॉर्निंग में प्रॉफिट मेरा एक लाख से ऊपर भी था, बट मैंने आज बुक नहीं करा क्योंकि मुझे लग रहा था कि मार्केट हो सकता है कि 40,700 या 600 तक आज भी इंटरडे में भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि आज भी मंथली एक्सपायरी थी और मंथली एक्सपायरी में मुझे लग रहा था कि बड़ी हलचल हो सकती है।
और हुआ क्या कि मार्केट ने जो लो बनाया वो बनाया 43,895 का। तो जहां से शॉर्ट पोजीशन बनी थी वहां से 600 पॉइंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिली है। 550 600 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली है। बड़ी गिरावट है दोस्तों, कोई छोटी गिरावट नहीं है। बट आपको अभी भी बोलना चाहूंगा कि अभी भी मार्केट मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है। अगर मार्केट थोड़ा सा भी ऊपर जाता है, अब मैं ये अपनी एनालिसिस बता रहा हूं दोस्तों कि मैं किस तरीके से ट्रेड प्लान करूंगा उसके बारे में बता रहा हूं। अगर बाजार कभी भी ऊपर की तरफ ही दिखता है इस एरिया में तो मैं फिर से शॉर्ट पोजीशन बना के चलूंगा। दूसरी दोस्तों ये बात है कि अभी तो ये डेली चार्ट हो गया, वीकली चार्ट में भी वीक लग रहा है, बट यहाँ पे जो मैं यूज करूंगा वो करूंगा पंद्रह मिनट का चार्ट। पंद्रह मिनट का चार्ट पे मैं एनालिसिस करूंगा और फिफ्टी मिनट्स के चार्ट पे जब भी मुझे कोई पैटर्न देखने को मिलेगा तो मैं शॉर्ट पोजीशन बना के चलूंगा। अगर अभी एग्जैक्टली आप देखेंगे तो मार्केट में अभी कोई फिलहाल पैटर्न देखने को नहीं मिला है पंद्रह मिनट के चार्ट पे। हो सकता है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको मार्केट थोड़ा सा बुलिश दिखे और यहाँ पे इस जगह पे कोई इवनिंग स्टार, शूटिंग स्टार, कोई भी डार्क क्लाउड कवर, कोई भी रिवर्सल पैटर्न देखने को मिलेगा तो मैं वहां पे फिर से सेलिंग पोजीशन बनाऊंगा। जो मैंने पहली वाली गलती करी थी, जो पहले मैंने अभी तीन चार दिन पहले जो bank nifty की शॉर्ट पोजीशन बनाई थी कि मुझे लग रहा था कि सिर्फ तीन सौ चार सौ पॉइंट ऊपर जाएगा, गिरने को दो हज़ार पॉइंट है, वो, वो उस स्ट्रेटेजी से मुझे नुकसान हुआ था। बट अभी फिलहाल मैं क्या करूंगा कि पंद्रह मिनट का चार्ट यूज करूंगा, पंद्रह मिनट के चार्ट पे जब भी मुझे सेलिंग का पैटर्न मिलेगा उसको ट्रेल करने की कोशिश करूंगा, यानी कि उसके प्रॉफिट को ट्रेल करने की कोशिश करूंगा। मैं जानता हूं दोस्तों आप में से काफी ऐसे लोग हैं जो शायद मेरे को पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार देख रहे होंगे बट और मेरी बात समझ नहीं पा रहे होंगे। अगर आप Technical Analysis को बहुत डीपली जानते होंगे तो शायद आप मेरी बात से कहीं ना कहीं कनेक्ट करेंगे। कहने का मतलब मेरा वही है दोस्तों कि मार्केट अभी वीक है, बट पंद्रह मिनट के चार्ट पे जब मुझे रिवर्सल देखने को मिलेगा तो मैं अपनी शॉर्ट की पोजीशन वहां पे बनाऊंगा। अब यहां पे बात करेंगे, ये तो nifty हो गया, ये माफ कीजिएगा bank nifty के बारे में बताया। अगर मैं यहाँ पे nifty का चार्ट आपको दिखाऊं तो nifty में दोस्तों आज थोड़ी सी गड़बड़ हुई है। हुई क्या है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा वन डे का चार्ट, डेली का चार्ट दिखाता हूँ, एरिया को थोड़ा सा कर लेता हूँ जूम, और ये देखेंगे दोस्तों यहाँ से कि बाजार जो है, अगर बाजार की बात करें nifty की, तो nifty का ये क्या है, एक सपोर्ट एरिया है, यानी कि सपोर्ट है और सपोर्ट के आसपास ही इसकी क्लोजिंग हुई है, 253 के आसपास क्लोजिंग हुई है इसकी। और ये जो सपोर्ट एरिया है, और ये सपोर्ट एरिया वैसे अगर देखेंगे तो फर्स्ट टाइम में भी इसमें यहाँ से बाउंस बैक मिला था, सेकंड टाइम पे भी, थर्ड टाइम, फोर्थ टाइम, अब ये फिफ्थ टाइम यहाँ पे है। हो सकता है कि अब यहाँ से आपको बड़ी गिरावट देखने को मिल जाए। इस वजह से मैंने क्या करा था, जब ये 19,305 के आसपास चल रहा था, ये मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इसका, इसका फ्यूचर प्राइस जब इतना चल रहा था तो स्पॉट प्राइस इतना चल रहा था, माफ कीजिएगा, तो वहां पे हमने क्या करा था, इसकी उन्नीस हज़ार तीन सौ की, मैं कहना चाहूंगा उन्नीस हज़ार तीन सौ की मैंने पुट ली थी।
अब ये जो पुट ली थी मैंने 72 के भाव पे ली थी, 72 73 के भाव पे। अब हुआ क्या उसके बाद जो लो बना मार्केट में है, एग्जैक्टली अगर लो देखेंगे तो लो दिखा रहा है आपको उन्नीस हज़ार दो सौ तेईस रुपए का। जब उन्नीस हज़ार दो सौ चालीस रुपए के आसपास चल रहा था तब ये 72 का जो प्रीमियम था वो सिर्फ 76 77 के आसपास चल रहा था। यार ये क्या चीज़ हो रही है मार्केट में, अगर आप देखेंगे तो भाई अगर वहां से जहां से मैंने शॉर्ट पोजीशन बनाई है और वहां से 60 पॉइंट मेरे फेवर में अगर nifty चल रही है तो एट द मनी में भी तो कम से कम तीस रुपए तो प्रीमियम बढ़ना चाहिए था। ये 72 का मैं एक्सपेक्ट कर रहा था 100 के ऊपर, और ये क्या चल रहा था जी 76 77 के आसपास। इतना मूड ऑफ कर दिया, कम से कम मेरा जो प्रॉफिट होना था 250 क्वांटिटी के हिसाब से आराम से मेरा साढ़े सात, सात हज़ार, साढ़े सात, आठ हज़ार के आसपास का प्रॉफिट होना था। और दोस्तों प्रॉफिट कितना मिला मुझे, तीन सौ रुपये। अब देखो बाजार मेरे फेवर में गया तब भी कुछ नहीं मिला। अब एनालिसिस तो चलो आपने कर ली भाई, सारी चीज़ आपने कर ली, आपको लग रहा था बाजार गिरेगा, आपने शॉर्ट पोजीशन भी बनाई, आपने एट द मनी की पुट भी ली और करंट एक्सपायरी की नहीं ली मैंने। काफ़ी लोग सोचेंगे भाई आपने आज की एक्सपायरी की ली है ना तो ऐसा होगा। नेक्स्ट एक्सपायरी पे ली थी, सेवन सितंबर की एक्सपायरी पे मैंने ट्रेड करा था, भाई कुछ नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, तीन सौ रुपये मिले बाजार मेरे फेवर में आने के बावजूद भी। इस वजह से भी मैंने bank nifty nifty में अपनी पोजीशन क्या करी थी, स्क्वायर ऑफ कर दी। हालांकि मुझे भी वीकनेस लग रही है, बट मैंने सोचा चलो आज स्क्वायर ऑफ करके जाता हूँ, कल हो सकता है गैप अप मिले या इसी रेट पे मिलता है, कोई पंद्रह मिनट के चार्ट पे कोई रिवर्सल पैटर्न मिलेगा तो मैं फिर क्या करूंगा, अपनी पोजीशन को दोबारा से बनाऊंगा। अभी फिलहाल अगर मैं बात करूं तो अभी भी मैं मार्केट में बेरिश हूं और अभी भी मुझे लग रहा है कि बाजार में बड़ी गिरावट आ सकती है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ और चीजें हैं समझने वाली कि ठीक है आपने, अब मैं इस काम करता हूं, इसमें पंद्रह मिनट का चार्ट लगा देता हूं। अब पंद्रह मिनट के चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो ये देखेंगे पंद्रह मिनट के चार्ट में बाजार में आपको क्या देखने को मिला, बाजार में आपको गिरावट देखने को मिली। अब जब बाजार गिरता है, अब बाजार गिरेगा और आपने पुट ली हुई है तो पुट बढ़ना चाहिए। अब आपने देखो कि भाई आप इंडेक्स में, bank nifty में, स्टॉक्स में किसी की भी अगर आप, आपको लगता है कि बाजार में तेजी आएगी, अब आप तेजी आएगी तो क्या करते हैं आप नॉर्मली आप कॉल खरीद लेते हैं और मार्केट आपके फेवर में जाता है तो कॉल क्या होता है, कॉल का प्राइस इंक्रीज होता है, डिक्रीज नहीं होगा ना। इसी केस में अगर आपको लगता है कि भाई बाजार गिरेगा तो आप उसकी पुट खरीदते हैं, तो बाजार अगर गिरता है तो पुट, पुट वहां से इंक्रीज होता है, पुट की वैल्यू बढ़ती है। बाजार अगर वहां से बढ़ता है, अगेंस्ट चलता है आपके, तो पुट की वैल्यू डिक्रीज होती है। अब इस केस में क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। तो सबसे तो पहले दोस्तों यहाँ डैशबोर्ड में मैं आपको अपना ट्रेड बता देता हूँ, ऑल पोजीशंस पे जाऊंगा और ये देखो मैंने सेवेंटी एट पे लिया था ये एग्जैक्टली, ये देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखेंगे सेवेंटी थ्री के आसपास बाइंग एवरेज था मेरा, सेवेंटी थ्री था मेरा बाइंग एवरेज, आपको दिख रहा होगा सेवेंटी थ्री के आसपास। और मैंने एग्जिट करा था कुछ seventy four, seventy, seventy eight के आसपास, पता नहीं ऐसे कुछ मैंने एग्जिट करी थी पोजीशन, सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव के आसपास मैंने एग्जिट करी थी पोजीशन। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पुट का चार्ट दिखा देता हूँ, ये देखेंगे इसके nifty की पुट का चार्ट उसी का। अब आप देखोगे तो ये आपको देखने को मिल रहा होगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा, ये देखते हैं, अब आप देखोगे कि भाई मार्केट गिरा है, मार्केट गिरा है तो क्या होना है, पुट की वैल्यू बढ़नी चाहिए। यहाँ पे, यहाँ से देखेंगे तो मार्केट क्या था, बिल्कुल नीचे की तरफ जा रहा था और बाजार मेरे फेवर में चल रहा है। भाई nifty वहां से साठ, पचास साठ पॉइंट गिर चुकी है और यहाँ पे इसने क्या बताया, लो बनाया था सत्तर रुपए के आसपास। एग्जैक्टली ये होना चाहिए था, कितना होना चाहिए था, अगर मैं 72 73 के आसपास ले रहा हूँ इस रेट पे, यहाँ पे कहीं ले रहा हूँ, ये मैंने ना इसमें पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है, यहाँ पे अगर मैं ले रहा हूँ तो बाजार को ऊपर की तरफ जाना चाहिए था, सौ रुपये के ऊपर जाना चाहिए था, बट बाजार लगातार नीचे ही जा रहा था अगर आप देखेंगे तो। भाई यहाँ पे मेरे सात साढ़े सात हज़ार बनने थे जो कि नहीं बने। अब इसका रीज़न क्या है, क्योंकि अगर आईवी चेक करेंगे तो आईवी दस के नीचे चल रही है अभी। आप nifty की बात करेंगे तो आईवी अभी 9.5 के आसपास चल रही है, आईवी 10 के ऊपर, वैसे बेसिकली 12 के ऊपर होनी चाहिए। इसी तरीके से bank nifty में 17 के ऊपर होनी चाहिए, वहाँ पे 12 के आसपास चल रही है। इस वजह से प्रीमियम उस हिसाब से नहीं बढ़ रहे जिस हिसाब से आपका स्पॉट प्राइस बढ़ना चाहिए। तो स्पॉट प्राइस में अगर तेजी आती है और आप कॉल खरीदते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली बढ़ना चाहिए ना, डेल्टा के हिसाब से, बट नहीं हो रहा क्योंकि आईवी का अभी थोड़ा सा खेल चल रहा है। बट इसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा आपको और देखते हैं जब आईवी थोड़ी बढ़ेगी तो प्रीमियम भी स्पॉट के हिसाब से रिएक्ट करेंगे। बट जो प्रॉफिट बनना चाहिए था फिलहाल इस टाइम पे वो प्रॉफिट बढ़ नहीं रहा है। ऑप्शंस में अगर आप काम कर रहे हैं तो ऑप्शंस के हिसाब से प्रीमियम ना बढ़ने की वजह से आपको उतना बेनिफिट नहीं मिल रहा जितना मिलना चाहिए। इस वजह से मैं अगर बोलूं तो ये प्रॉफिट मेरा नाइन्टी फाइव थाउजेंड का दिखा रहा है, ये एक तीस एक चालीस का आसपास होना चाहिए था, एक तीस एक पैंतीस के आसपास। बट चलो कोई बात नहीं, चलता है, है ना। और आशा करूंगा कि आने वाले टाइम पे सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी। तो फिलहाल मैंने आपको अपना वेरीफाइड पीएनएल दिखाया, आपको फिलहाल nifty bank nifty का एनालिसिस करके बताइए। अब आपको बोलना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल तो फटाफट से आप कह लें ज्वाइन कर लीजिए। रीज़न उसका क्या है वो मैं बता देता हूँ। टेलीग्राम चैनल मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, रीज़न उसका क्या है, ये रीज़न है इसका कि यहाँ पे पहले मैं आपको टेलीग्राम चैनल दिखाता हूँ। टेलीग्राम चैनल पे ना जो भी मेरे ट्रेड्स होते हैं वो सारे ट्रेड्स मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे कैसे वो यहाँ पे समझेंगे, ये देखेंगे। ये दोस्तों आज हमारे दिन की शुरुआत हुई थी और आज शुरुआत होते ही हमने क्या करा था कि जो जो मैंने ट्रेड बनाए थे दोस्तों, देखो मैं कोई टिप वगैरह नहीं देता, बट जो मेरे ट्रेड्स होते हैं वो यहाँ मैं पोस्ट कर देता हूँ अपने एनालिसिस के साथ कि भाई मान लो कि मुझे nifty में कुछ लग रहा है, bank nifty में कुछ लग रहा है और मैंने एक चार्ट डाला, तो उस चार्ट के हिसाब से मैं क्या ट्रेड बना रहा हूँ वो भी मैटर करता हूँ। और आपको पता है कि हमारी एक सीरीज चल रही है फिफ्टी थाउजेंड की, तो फिफ्टी थाउजेंड से मैं ट्रेड कर रहा हूँ, वो बढ़ के अब मेरे ख्याल से कुछ दो तीन लाख के आसपास हो चुके हैं। वो पहले बढ़ के three lakh forty four thousand हो गए थे, बट मेरा अभी एक दो दिन पहले नुकसान हुआ था, वो नुकसान की ऑलमोस्ट मैंने काफ़ी हद तक भरपाई कर ली है, बट फिर भी अभी मेरा जो फंड होगा वो दो अस्सी, दो नब्बे, तीन के आसपास होगा। तो फिफ्टी थाउजेंड से स्टार्ट करी थी, ये महीना हमारा प्रॉफिटेबल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये मेरे ट्रेड्स हैं। ट्रेड करने से पहले मैं सारी चीज़ें यहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ, चार्ट्स भी यहाँ पे पोस्ट करता हूँ, ठीक है, कि जैसे एक्सिस बैंक का चार्ट था, इसके साथ साथ मैंने इसमें आपको यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट भेजा।
तो ये पूरी एनालिसिस और अपने जो भी ट्रेड है वो यहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ, जिससे आपको कॉन्फिडेंस मिले, जिससे आप मोटिवेट रहे और आपको एक्चुअली कुछ एक्चुअल में कुछ सीखने को मिले। इसके साथ साथ बोलना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपको क्लासेस लेनी है, अगर आपको सीखना है तो सीखने के लिए क्या कर सकते हैं, हमारा कोर्स है Technical Analysis का, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जिसमें 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action, risk management, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती है। कोर्स काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। इसमें आपको सिखाया जाता है कि हाउ टू सेलेक्ट स्टॉक्स, मतलब कैसे स्टॉक को सिलेक्शन किया जाता है। इसके साथ साथ आप बाइंग सेलिंग कैसे की जाती है, किस जगह पे बाय कराया जाता है, किस जगह पे सेल किया जाता है, स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट क्या होगा, एक एक चीज़ें बहुत ज़्यादा डिटेल में से सिखाई हुई है। इसके अलावा बोलना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे आपको प्राइवेट टेलीग्राम चैनल मिलेगा। इसके अलावा कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों ऑप्शंस का और टेक्निकल ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स भी आपको मिल जाएगा। साथ साथ दोस्तों कहना चाहूँगा कि अभी मार्केट में जो लग रहा है, फिलहाल मार्केट अभी मेरे को वीक लग रही है, बट अगर मैं ओवरऑल एनालिसिस करूं तो अभी मैं फिलहाल फोकस करूंगा 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। 15 मिनट के चार्ट पे जब भी कोई पैटर्न मिलेगा उसके अकॉर्डिंगली ही मैं ट्रेड करूंगा और उसके हिसाब से ही मैं अपने प्रॉफिट लॉसेस करूंगा। बाकी आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना और साथ साथ कोर्स के लिए आप स्क्रीन पे आपको एक नंबर दिख रहा होगा उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप ऐप के थ्रू भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। अगर आप हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हैं तो उसमें मेरे जो भी ट्रेड्स हैं वो मैं वहाँ पे पोस्ट करता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि आप उसे कॉपी करें, बट उससे आपको सीखने को काफ़ी कुछ मिलता है। तो आशा करूँगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।